लोगों में से बहुत जन ऐसे होंगे कि जिनकी गर्मी की वजह से स्किन बहुत ज़्यादा ख़राब होती जा रही है। ऐसे समय में ज़्यादातर एक्ने बढ़ती है, पिंपल आने स्टार्ट हो जाते हैं, पोर्स जो होते हैं वो ओपन होने स्टार्ट हो जाते हैं, चेहरा बिल्कुल भी ग्लो नहीं करता, चेहरे पर बिल्कुल भी निखार नहीं रहता। ऐसे में मैं आज की वीडियो में कुछ हैक्स एंड ट्रिक शेयर करने वाली हूँ, आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होंगे। आज की वीडियो में summer skin care routine share करूंगी, जिसमें बताऊंगी कि आपको अपनी स्किन के लिए क्या करना चाहिए। मैं होममेड तरीका बताऊंगी जो कि बहुत ही अच्छा होगा आपकी स्किन के लिए। जितने भी आपके चेहरे पर ओपन पोर्स हैं, सनबर्न की समस्या है वो खत्म हो जाएगी। अगर आपके चेहरे पर एक्ने पिंपल आ रहे हैं उन सब से भी आपको छुटकारा मिल जाएगा। टीनेजर हैं तो टीनेजर के लिए भी ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगी। उससे पहले आपका हमारे चैनल पर स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा एंड बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा। सो बेसिकली गाइस, जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है हमारे लिए परेशानी बढ़ती जा रही है, क्योंकि इतनी धूप में जो हमारी स्किन होती है वो बहुत ज़्यादा ख़राब होनी स्टार्ट हो जाती है। अगर आप ऑफिस गर्ल हैं या फिर टीनेजर हैं, स्कूल कॉलेज में जाती हैं, तो आपको ये वीडियो पूरी एंड तक ज़रूर देखनी चाहिए। इसमें आज की वीडियो में बताऊंगी कि आपको क्या क्या करना चाहिए, A to Z पूरी डिटेल आपको दूंगी। ज़्यादा बातें नहीं करते हैं, फटाफट वीडियो को स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको अपनी स्किन के साथ साथ अपनी बॉडी को भी हाइड्रेट करना चाहिए, ठीक है। तो आपको दिन में कम से कम 1.5 से 2 लीटर पानी जरूर पीना चाहिए। हो सके तो जब सुबह उठते हैं तो खाली पेट जरूर पानी पीजिएगा। तो स्टेप में हम आज की वीडियो में DIY face scrub बनाएंगे जो होममेड होगा। आपको इसमें ज़्यादा पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको हाफ कट टमाटर ले लेना है, उसके साथ साथ प्लस एक कॉफ़ी ले लेनी है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते होंगे कि मैंने 2 रुपए की कॉफ़ी ली है। थर्ड नंबर पे यहाँ पे आपको शुगर लेनी है। कॉफ़ी और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। Then उसके बाद हाफ कट जो टमाटर होगा उसमें अच्छे से इंक्लूड कर देना है। अपने फेस पर अच्छे से स्क्रबिंग करनी है। स्क्रबिंग जो है आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करता है, जिससे आपकी स्किन पे जितनी भी गंदगी है, मैल है, वो सारी की सारी निकल जाती है। साथ ही साथ अगर आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स है, व्हाइट हेड्स की परेशानी है, वो सारी की सारी खत्म हो जाएगी। स्क्रब करने से आपके चेहरे की रंगत बढ़ने लगती है, चेहरे पर एक निखार आने लग जाता है और जितनी भी टैनिंग है, ये जो मैंने DIY scrub बताया, उस टैनिंग को भी जड़ से खत्म कर देगा। स्टेप में हम चेहरे को स्टीम करेंगे। स्क्रब करने के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको अपने फेस को स्टीम करना पड़ेगा, जिससे कि और अच्छे से डीपली क्लींस कर देगा, आपके ओपन पोर्स को अच्छे से जड़ से निकाल देगा। जितने भी ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स की परेशानी वो सारी की सारी निकल जाएगी। आपको कम से कम 5 मिनट तक अपने फेस को स्टीम देना है। स्टीम करने से हमारे चेहरे पर जितनी भी गंदी परत थी वो अच्छे से निकल जाती है, चेहरा नीट एंड सॉफ्ट हो जाता है और ब्लैक हेड्स व्हाइट हेड्स की जो परेशानी है वो खत्म हो जाती है। स्टीम लेने के बाद हम चलते हैं फोर्थ स्टेप में आपको नो स्ट्रिप यूज करनी है। नो स्ट्रिप आपके पास कोई भी होगी तो वो चलेगी। अगर आपके पास नो स्ट्रिप की बजाय नोज टूल है, जिससे कोई हम अपने ब्लैक हेड्स जितने हैं अच्छे तरीके से क्लीन कर सकते हैं, तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। स्टीम लेने के बाद जो हमारे ब्लैक हेड वाइट हेड्स होते हैं ना, वो ऊपर आना स्टार्ट हो जाते हैं। उसकी वजह से हम क्या उसके ऊपर नो स्ट्रिप यूज करेंगे ना, नो स्ट्रिप पे अच्छे से वो पकड़ लेगा, हमारे जो ब्लैक हेड्स है वाइट हेड्स है उनको जड़ से निकाल देगा। उसी के साथ साथ मेरे पास मिनीसो के ये आई जेल मास्क थे, तो मैंने इन्हें भी यूज़ कर लिया। अगर आपके पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। तो मेरी आईज़ के नीचे काफ़ी ज़्यादा डार्क सर्कल हुए पड़े हैं, आंखें सूज चुकी थी, इसी वजह से मैं इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप भी करना चाहते हैं तो कोई भी आई जेल मास्क ले सकते हैं, नहीं तो मिनीसो के ले सकते हैं। मिनीसो के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं। इसको हमें कुछ देर तक रख देना है एंड then उसके बाद रिमूव करना है। रिमूव करने के टाइम पे ये बहुत पेन करता है, बट उस पेन से ही आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ठीक है, आप देखेंगे कि यहाँ पे मेरे अच्छे से इतने ब्लैक हेड्स को निकाल दिया है। नोज के साइड साइड मेरे काफ़ी ब्लैक हेड्स हुए थे, तो इसने प्रॉपर तरीके से निकाल दिया है। आई जेल मास्क अप्लाई करने से आईज के नीचे काफ़ी ज़्यादा ठंडक महसूस मिलती है, काफ़ी आराम मिलता है। तो ये भी बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, अगर आप चाहें तो बाय कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके बाद हम चलते हैं अपने फिफ्थ पे, जहां पे आपको अपने चेहरे पर फेस मास्क अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं DIY face mask apply करने वाली हूँ। सबसे पहले आपको लेनी है मुल्तानी मिट्टी। जी हाँ, मुल्तानी मिट्टी कौन नहीं जानता है, मुल्तानी मिट्टी तो पुराने वक्त से इस्तेमाल होती आ रही है। तो मुल्तानी मिट्टी के तो आप सबको फायदे पता ही होंगे, ठीक है। तो मुल्तानी मिट्टी एक नेचुरल इंग्रेडिएंट है, एक नेचुरल प्रोडक्ट है जो काफ़ी सदियों से इस्तेमाल होती आ रही है। पुराने जो बुजुर्ग थे मुल्तानी मिट्टी को ही यूज़ करने के बारे में राय देते थे। नेक्स्ट यहाँ पे आपको रोज वाटर लेना है, आपको इसमें एलोवेरा जेल इंक्लूड कर देना है। चौथा इसमें आपको मलाई डालनी है। मेरी थोड़ी ड्राई स्किन, इस वजह से मैं मलाई डाल रही हूँ। अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है, ये एक पेस्ट में कंसिस्ट हो जाएगा। याद रखिए कि आपको पेस्ट को ज़्यादा लिक्विड नहीं बनाना है। Then देख सकते हैं कि ये हमारा जो पेस्ट है वो बनकर रेडी हो चुका है। ये हमारे चेहरे के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। मुल्तानी मिट्टी जो है हमारे चेहरे को चमक लाने में काफ़ी मात्रा में हेल्प करता है। बहुत ज़्यादा टैनिंग पड़ चुकी थी, उस टैनिंग को भी ख़त्म कर देगा, एक चेहरे पर चमक ले आएगा, चेहरे पर निखार ले आएगा। रोज़ वाटर के भी आपको फ़ायदे पता ही होंगे, रोज़ वाटर भी पुराने वक्त से इस्तेमाल होता आ रहा है। ये चेहरे पर निखार लाने में मदद करता है, चेहरे को मॉइस्चराइज करता है एंड एक चेहरे को फ्रेश कर देता है, ठीक है। थर्ड नंबर पे हमने जो डाला है aloe vera gel. Aloe vera gel अगर आपके चेहरे पर बहुत ईचिंग होती है, कईयों के क्या होता है माथे पर ना छोटे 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 दाने आना स्टार्ट हो जाते हैं गर्मी की वजह से, पसीना बहुत आता है, ठीक है, उन दानों को भी खत्म कर देगा। अगर चेहरे पर ईचिंग होती है उनको भी खत्म कर देगा। पिंपल की परेशानी है उसको भी खत्म कर देगा। थर्ड नंबर पे हमने जो डाला है aloe vera gel. Aloe vera gel जो है हमारी स्किन पर अगर बहुत ज़्यादा इरिटेशन हो रही है, गर्मी की वजह से बहुत ज़्यादा ईचिंग आनी स्टार्ट हो गई है एंड या फिर आपको पिंपल्स आने की परेशानी बढ़ रही है, तो एलोवेरा जेल आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने। नेक्स्ट जो इसमें हमने मिलाई है मलाई। मलाई आपके चेहरे को मॉइस्चराइज करता है अगर आपकी बहुत ज़्यादा ड्राई स्किन है, ये साथ ही साथ आपके चेहरे पर एक ग्लो ले आता है।
सिक्स स्टेप में हम चेहरे पर आइस क्यूब अप्लाई करेंगे। अगर चेहरे पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है तो जरूर आइस क्यूब अप्लाई करिएगा, रोज सुबह अप्लाई करिएगा। अगर आप मेकअप करते हैं तो मेकअप काफ़ी ज़्यादा फटना स्टार्ट हो जाता है, then तब भी आप आइस क्यूब अप्लाई करेंगे ना तो उसके बाद आपका जो मेकअप है बिल्कुल फटेगा नहीं, काला नहीं पड़ेगा, काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट भी मिलेगा। साथ ही साथ आपके चेहरे पर एक ग्लो भी ले आएगा। अगर आपका चेहरा बहुत ज़्यादा थका थका सा लग रहा है तो आपके चेहरे की जो थकावट है उसको भी खत्म कर देगा, चेहरे की रंगत को बढ़ा देगा, ब्लड सर्कुलेट को बढ़ाता है। इससे क्या होता है कि आपका चेहरा पूरा रिफ्रेश हो जाता है। चेहरे पर पफिनेस है, अगर आइस के नीचे पफिनेस है उस पफिनेस को भी कम कर देता है। साथ साथ आपकी आंखों को भी रिलैक्स मिलेगा, क्योंकि चेहरे के साथ साथ हमारी आंखें भी हैं जो गर्मी की वजह से हीट हो जाती है। आपको मॉइस्चराइजर अप्लाई करना है। जब ये सारे स्टेप कंप्लीट हो जाए ना, then आपको क्या करना है, मॉइस्चराइज करना है। मैं एलोवेरा जेल अप्लाई कर रही हूँ। अगर आपकी ऑयली स्किन है तब भी आप एलोवेरा जेल अप्लाई कर सकते हैं। एलोवेरा जेल गर्मियों में काफी यूजफुल है, टैनिंग से बचाता है, एलर्जी इचिंग से बचाता है, स्किन को मॉइस्चराइज करता है। ठीक है, आपको क्या करना है, सनस्क्रीन अप्लाई करनी है। गाइस, सनस्क्रीन अप्लाई करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि गर्मियों की वजह से आपके चेहरे पर सनबर्न की परेशानी आनी स्टार्ट हो जाती है। गर्मी की वजह से अगर आप धूप में कहीं बाहर निकलते हैं, काम पर जाते हैं या स्कूल कॉलेज जाते हैं, तब भी आपको सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सनस्क्रीन ना लगाने से आपके चेहरे पर वक्त से पहले बुढ़ापा छाना स्टार्ट हो जाएगा, वक्त से पहले चेहरे पर पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट आना स्टार्ट हो जाएंगे। ठीक है, उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो आपको सनस्क्रीन जरूर अप्लाई करना चाहिए। और साथ ही साथ सनस्क्रीन जो है टैनिंग से बचाता है। अगर आप चाहते हैं आपके चेहरे पर टैनिंग बिल्कुल भी ना पड़े इतने सारे स्टेप को फॉलो करने के बाद, तो सनस्क्रीन को बिल्कुल भी स्किप ना करिए। तो यहाँ पे मेरे पास दो तरीके के सनस्क्रीन है, एक लैक्मे का सनस्क्रीन है और दूसरी साइड में यहाँ पे जोए का सनस्क्रीन है। अगर आप चाहते हैं कि बजट फ्रेंडली मैं आपके साथ कोई सनस्क्रीन शेयर करूँ तो मैं आई बटन पे मेंशन कर दूंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, जिसका मैंने रिव्यू भी अपने चैनल पर दिया है। अगर आप लोगों को ये परेशानी आती है कि सनस्क्रीन के बाद मेकअप कैसे करें, तो उसके ऊपर भी मैंने पूरी वीडियो अपलोड की है यूट्यूब पर, सबका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दूंगी, वहां से आप लोग जाके चेकआउट कर सकते हैं। ठीक है, अब यहाँ पे मैं यूज करने वाली हूँ जोए का सनस्क्रीन। ये जो सनस्क्रीन है काफी ज्यादा यूजफुल है मेरी स्किन के लिए, साथ ही साथ ये आपकी स्किन के लिए भी फायदेमंद रहेगा, because अगर आप चाहते हैं कि कुछ आपको फाउंडेशन नहीं लगाना, कोई बीबी क्रीम नहीं लगानी, सिर्फ इस सनस्क्रीन को अप्लाई कर लो, आप देखोगे कि ये आपके जो डार्क सर्कल है उसको भी हाइड कर देगा, चेहरे पर ग्लो ले आएगा, साथ ही साथ चेहरे पर एक निखार भी ले आएगा। इस्तेमाल करेंगे ना तो कुछ ही सेकंड में ये आपकी स्किन पर अच्छे से अब्जॉर्ब हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में आपको क्या करना है कि अगर कहीं पे भी आप बाहर जाते हैं या स्कूल कॉलेज कहीं पे भी, तो आपको क्या करना है, अपने फेस को कवर करना है। इन सारे स्टेप को फॉलो करने के बाद then तब भी आपको अपने फेस को प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि गर्मी अब दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और इतनी गर्मी में आप जितना हो सके अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करोगे उतना आपके लिए काफी ज्यादा फायदेमंद रहेगा।
आप चाहें तो कोई स्कार्फ आते हैं नॉर्मल से, आप उनसे अपने चेहरे को ढक के जाइएगा। अगर आपके पास स्कार्फ नहीं है तो आप कैप खरीद लीजिएगा, कैप से भी आप अपने स्किन को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आप भी समर में अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करना चाहते हैं, ये एक्ने, पिंपल, सनबर्न की परेशानी से छुटकारा पाना चाहते हैं तो मेरी इन टिप्स एंड ट्रिक को जरूर यूज़ करिएगा। ये जो टिप्स एंड ट्रिक्स आप लोग साथ में शेयर की है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल है। होम रेमेडी शेयर की है जो कि होम रेमेडी के काफ़ी फ़ायदे होते हैं, इनके कोई साइड इफेक्ट बिल्कुल भी नहीं है।